ना उसका दोस्तों डीडी रेट के एक और एक्शन वीडियो में आप सभी का स्वागत है मैं हूं आज तो भाई आज कमर चीमया जी का एक वीडियो ले कर रहा हूं वो इस वीडियो में चीमया जी बड़े परिशान है वह सवाल पूछ रहे हैं कि वाई इंडिया विनिंग इ कि चीमा जी का दुख क्या बयां कर रहे हों कि दोस्तों दुनिया क्रिकेट में एक बहुत बड़ा जिसे कहेंगे एक अपसेट हुए कि इंडिया जो है वह दुबारा टी-20 वर्ल्ट कप का चैंपिन बन गया यह मैं अपसेट इसको इसको सरा आप लोगों के लिए तो अप सब्सक्राइब कर रहे हैं तो इसे आप अपसेट कहेंगे बड़ी है सब्सक्राइब कर देखें अगर इंडिया 119 स्कोर बनाए पाकिस्तान के खिलाफ तो इंडिया फिर भी जीत जाता है सौथ अफरीगा के पास चांस था ठीक है जी लेकिन 176 में हर चीज़ खतम कर यह आप देखें कि यह जो यह इंडिया की सेकेंड टी-ट्वंटी वर्ड काप की जीत है ठीक है जी 2007 में आई थिंग पहले जीते थे और अगर आप यह देखें कि पिछले 13 सालों में ठीक है जी कि आप यह देखें कि पिछले 13 सालों में यह फर्स टाइम है कि इंडिया जो है वर्ड काप जीता है वर्ड काप कोई भी किसी भी किसम का वर्ड काप जो है पिछले 13 सालों में किसी भी किसम क्रिकेट में ठीक है जी आरला के मज़े की बात है कि एक साल पहले इंडिया कब के फाइनल में था अभी टी ट्वंटी के फाइनल में पहुंचा और अभी जीत गया यह पहे चांस नहीं होता यह तुके नहीं लगते जो हमारे खलाडी खेलते हैं वो कहते हैं जुनाब के वो देखो अगर फिलाम मुल्क हारेगा वो जीतेगा वो आउट हो जाएगा आप अपनी लिडरिशिप से जीते हैं आप अपनी कमिट्मेंट से जीते हैं ठीके उबर कितना प्रेशर होता है यार लेकिन बड़े अराम से क्रिकेट केल रहे हैं मैं तो जाती दौर पर यह समझता हूँ कि पाकिस्तान सैकलोजिक दौर पर इंडिया से हार चुका हुआ ह और वो सैकलोजिक लिए इतना जादा अंडर प्रेशर आ जाता पाकिस्तान क्रिकेटीम पहले तो यह था कि वैसे इंडिया एक बड़ा मुल्ट से मैं आपसे अग्री करता हूँ कि साइकलोजिक लिए पाकिस्तान भारत से हारा हुआ है और बात सिर्फ क्रिकेट की नहीं है सर चारो लड़ाईया आप हारे आपकी फौज हारी आपकी फौज ने भी मान लिया है कि हम हारे हुए है भले दिखाने के लिए कुछ भी करते रहे लेकिन साइकलोजिकली आपकी फौज एक हारी हुई फौज है चार लड़ाईया लड़ाईया लड़ाई चारो हारे हैं और और ये मैं नहीं कहता, ये मैं नहीं कहता, ये दुनिया के बहुत सारे लोग, इंक्लूडिंग पाकिस्तानी लोग कहते हैं, सुनिये. और हमारी सुई अटकी हुई है कश्मीर पे, कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, उसकी उपर हमने तीन जंगें लड़ी हैं, तीनों जंगें पाकिस्तान ने शुरू की थी, और इसमें तो कोई शक ही नहीं, सन 47 की, सन 65 की, सन 99 की, कोई इसे इखतलाफ भी नहीं कर सकता है कि हमने य से दाने सतन शुरू की थी, आप पाकिस्तान और इंडिया के तालुकात में देखें, हमने 65 में एक अबोर्टिव एटेम्ट की, बगएर तैरी कि हमने जंग शुरू की, और फिर उसको हाफ में छोड़ दिया, ना आपके आद कुछ आया, और आप मजला में एक हमलावर भी इस्टैबलिश हुए, और आपने उस फेज को गमा दिया, कि आएंदा अगर आप किश्मीर पे को ऐसी हरकत करेंगे, तो क्या वो दुबारा आपका साथ देंके देंगे, सेविन्टी वन में एक चांस सा हमारे पास किश्मीर को लेने का वी लास्ट टेरिट्री है, इस पाक पिर हमने छोड़ दिया. मैं तमा करना करती हैं तो इंडिया जो है वो जाहियत करता और इंडिया आ जाता. मैंने अर्स किया ना, ये बिलकुल गलत है. साथ, 65 बरस पे उनने कोई हमने ने किया हम पे. हमने किया पहले. सुन लिया, इसके अलावा आपकी पॉलिटिकल लीडर्शिप हर बार हारती है. ये कैसे हारती है मैं समझाता हूँ. भारत की डिमोक्रिसी हमारी आजादी के वक्त से ही बहुत मजबूत है. आज तक एक भी माशाल लौ नहीं लगा हमारे यहां. डिमोक्रेटिक वैल्यूज हमारे यहां बहुत तग्णे हैं. हमें अपने संविधान पर बहुत भरोसा है. आपके यहां क्या हुआ? आपकी जो पॉलिटिकल क्लास थी, उसने साठगाट की मिलिटरिल लिडर्शिप से और दोनों मिलकर नोच रहें पाकिस्तान को, जो आज तक जारी है, 76 years के बाद भी. तो आप मेंटिली, पॉलिटिकल रूप में भी इंडिया से हारे हुए हैं, क्योंकि पॉलिटिकली हम बड़े मजबूत लोग हैं. और आप करप्ट लोग हैं पॉलिटिकली. तो यहाँ भी demoralize हुआ आपका. आप चाहे sports की field लो, भारत आपसे आगे हैं. आप energy की fields लो, भारत आपसे आगे हैं. आप education लो, भारत आपसे आगे हैं. आप industries लो, भारत आपसे आगे हैं. आप exports लो, भारत आपसे आगे हैं. कोई एक field ऐसी नहीं है जहां पर भारत आपसे आगे नहीं है सिर्फ terrorism छोड़कर दो नमबरी काम छोड़कर fraud करना छोड़कर corruption छोड़कर भारत आपसे आगे ही मिलेगा तो यह बात समझनी बहुत ज़रुए थे कि आप एक हारे हुए नेशन हो mentally भी, physically भी, military भी और political भी तो यह बात बिल्कुल मैं agree करता हूँ दूसरा यह है क्योंकि पाकिस्तान को कहा जाता कि इंडिया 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 जहारना नहीं है और और यह पर प्रम करें जाते हैं अब ही आप देखें के अरेंडिया मोदी ने खॉल की उसको क्या मैं जबर्दस्ती तुम बड़े अग्रेसिव माइंड़ी हो ठीक है जी और तुमने इंडिया के टीम को नहीं डिमेंशन दिया है तुमारे टीटोटी का जो कैरियर है हमेशा याद रखा जाएगा मतलब ऐसे होता है यार विरात को फून किया नरेंडरा मोदी ने और कहा कि तुमने मेरा है विरात को ली ने भी दे दिया है रिजाइन कर दिया है टी ट्विंटी वर्ल्ड काप से और लेकिन देखें इतना बड़ा प्लेयर है कि नरेंडरा आने वाली नई जनरेशन को इंप्रेस को पूर्ड वर्ड जो इंडिया की जो क्रिकर टीम है वो इक विराट कोली को देखा है एक खास इसम की बैलन्स धाइट लेते हो उसे हटते ही नहीं है उसने अपना एक बैग बनाया हुआ हुआ है वो उस बैग के जरी ऑपरेट होता हो जहाज में है तो वो दॉर वो घर में तो वो भैंग होजा है उसे पृटग कोई घरज नहीं है वो कहांँ पर है बतलता है एक्टेस्ट के लिए खात है नहीं हो जायाई ते है कि अपकी फीड़ कर रहे हैं कि नहीं ठीक है और उनको अपने फिटनेस का ध्यान रखना चाहिए और उनको काने पीने पर कंट्रोल रखना चाहिए बाकि आपके लिए नहीं है या जो इन लोगों की गोल्स है जो इन लोगों की कमिट्मेंट है यह चीजह कमिट्मेंट से हो यह चीजह एक गोल्स से होती है दैन पिर राहुल ड्रेवर्ट ज वह ाप में थे जिसके आप जर्मिले जो है वहाँ किया जबरदस उसने पहली फैसला किया वादा कि मैंना यह आखरी है वह जिसे केंगे टूर्णमेंट है ठीक है जी मैं इसके बाहरे साइन करदूँगा उसने हो जाइज रजान कर दिया और वो देखें कि कि सफरतस्त किसम के उसकी मेरा क्या इस से बातरीन और उसको ट्रीट नी मिल चकती लेकिन कमिटट हूँ इंडिया ने जुद लोगों को खड़ा कर दिया उनको हलाया घञाया नहीं ले इनक्रेडिबल तो पाकस्तान का कोई साबका खलाडी वाकस्तान टीम की कोशिंग नहीं करना चाहता यह कोछिंग नहीं करना चाहते हैं पुलिटिकल पैटरनेश बहुत जादा है सुनते ये किसी की है नहीं है पर वह इने किसी की नहीं है मतलब क्या छोड़ो और इन के साथ क्या इंगेज करना है और दूसरी बात ये कि वसी मकरम क्यों करेंगे भाई कोचिंग कोचिंग से PCB जितने उनको पैसे देगी और जितना उनका टाइम खाएगी कि उससे आधा टाइम लगाके उससे चार गुना जादा पैसे कमाते हैं वो तो क्यों अपना दिमाग खराब करने जाएंगे ऐसी टीम के लिए इनकी क्या जिसे वो कहते हैं जरूर यहात हैं क्या नहीं है आप देखें राहूल जो ड्रेवर थे उनकी वो मोदी साहब कहते हैं कि उसकी इंसाइट थी जारी बाता मोदी साहब ने तो नहीं के टीम का काम होता है लेकिन यह बात ठीक है कि उसकी बोड़ी स्ट्रेजिक फोर्स साइट थी ठीक है और इससे बढ़के और क्या हो सकता है कि आपके मुलक वजीराजम यह कहें कि तमारी जो कॉंट्रिबिशन है इंडिया की क्रिकट में हमेशा याद रखी जाएगी इंड सब डर रहे थे कि बड़े बुरे तरह मैच आ रहे हैं पाकस्तानी जाना बहुत मार्केट है कि एरपोर्ट पर टेंड़े पढ़ेंगे ठीक है जी हमारा फिर साहब को डिफरन है पाकस्तानियों का अगर तो जीत के आजो तो हम फिर सर पे उठाले तो तो फिर जाजिए अं तो हमारे यहां तो जबर स्वागत हुआ है और बड़ा जबर स्वागत हुआ है उसके वीडियो में हलके फुलके चोटे मुटे दिखाते हूं कॉपिराइट आज आएगा सुर्कुमार यादो भंगडा पा रहे थे डांस कर रहे थे और जबर स्वागत हुआ एरपोर्ट इसके बाद पियम मोदी के घर पर वहां पहुंची पूरी टीम इंडिया और वहां उन्होंने मुलाकात किया है इसके भी वीडियो आए हैं तस्वीरे आई हैं और बड़ा जबर्दस वेलकम किया गया है वर्ल्ड चैंपियन्स का हमारे यहां मतलब अपने ही देश में हमार सब्सक्राइब और हम सब्सक्राइब कर रहें अभी चलती रहेगी तो टीम को आने में थोड़ी देर होगी मौसम के वज़े से वरना आप समझ नहीं कितनी बड़ी सब्सक्राइब चलेगी और इसका असर पड़ेगा हमारे नए जो बच्चे आ रहे हैं ना क्रिकट खेलने यह एक सोसाइटी बिल्ड अप हुई है हमारी स्पोर्ट्स की सोसाइटी लेकिन वो फिर जिसे वो कहते हैं कि यह एक चीज वह होती है इसको आप नहीं कर सकते हैं अब देखिए आप इंडिया की जो क्रिकट टीम है ठीक है जी उसको अगर आप देखें इंडिया जो है इंडिया ने वर्ट कॉप तो जीते हैं नाइटी एटी त्री दो 2011 में दो जार चौपीस में दो जार तैस में रहने रफ था थीक है इंडिया ने सारे फॉर्मिट आइटिंग जीते हुआ है अपड़ी बात है जी मैं जाती तॉर पर यह समझता हूँ ठीक है जी जब से यह टूर्णरमेंट शुरू हुआ थी मिरे हैं 1975 में मैंने एक दफ़ा पढ़ा था कि यह टूर्णरमेंट शुरू हुआ था जब से यह इनौगरल जो है वो सिस्टम चला है इंडिया जो है और पाकिसान के मैच का बड़ा शौर हुआ करता था थी बड़ा शौर होता था यह हो जाएगा वो हो जाएगा फला हो जाएगा अब वो मिमेंटम खतम होता जा रहा है वो मिमेंटम इसलिए खतम होता जा रहा है कि इंडियन टीम इतना अच्छा खेलती है इतना प्रफेशनल केलती है मुझे जाती तो आप इसे करीक भी लगता है कि इंडियन टीम ऐसे खेल कर देंगे ठीक हैं सो वो उनकी फिटनेस है सो यह नहीं है कि जी साथ मेडल ओर नहीं चाल रहा है हमारा जो है वो आप इसके पीशे की बात नहीं समझ रहे हैं आप सिर्फ इंडियन टीम को मत देखिए आप इंडियन क्रिकेट को देखिए और जो क्रिकेट के लोग हैं जो क् ग्राउंड लेवल पर काम हुआ है आप समझ रहे हैं ग्रास रूट लेवल पर क्रिकेट पर हमारे हां काम हुआ है MRF Pace Academy आज की नहीं खुली है आज गाउं गाउं से बच्चे आ रहे हैं वहां से सुधार आना शुरू हुआ है तो टीम अपने आप जब उपर नेशनल टीम आती है तो अपने आप को क्रिकेट पर मदद की है सबसे निचले सतर पर क्रिकेट पर काम किया है वहां के टैलेंट को पहचाना है उसको निखारा है उसको समारा है उनको कंपिटीशन में लेकर आए हैं उस लिहाज से पूरी चीज हमारी इंडियन क्रिकेट डिजाइन की गई है तब जाकर आज हम इस लेवल पर हैं कि जब अप हमारी नेशनल टीम को देखते हो, तब आप कह रहे हो कि जी फिटनेस देखो जी, बैटिंग देखो जी, बोलिंग देखो जी, साब ये इंडियन टीम ऐसे नहीं बनी है, वो जमीन से नीचे से आई है वो, और उस घीरे को तराशकर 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 उपर लाए गया है तब जाकर आज ये result मिल रहे हैं सर कि आपको professionalism दिख रहा है वो professionalism हमने एकदम grassroot level पर ले कर गया है इसके पीछे की महनत देखनी पड़ेगी आपको इसके पीछे की हमारी cricketing क्या कहा है माइंड देखना पड़ेगा किस mindset से हमने काम किया है IPL है, RG Trophy है, Dill Prophy है इतनी सारी चीज़े हमने शुरू किया और बहुत seriously चीज़े हो रही हैं वहाँ पर वो छोड़ो सर जो हमारा normal cricket है ना corporate cricket वो कभी आप मौका मिले तो कभी देखो उसकी live broadcasting होती है प्रोफेशनल नहीं है, फिर भी खेलते हैं प्रोफेशनली तो जो प्रोफेशनली cricket खेली रहा है इनको cricket में करिये नहीं बनाना आप सोचो वो कितने प्रोफेशनल है तो इसलिए हमने ground level से grassroot level से काम किया है, तब जाकर आज रिजल्टा है, आपकी तरह नहीं है आपके यहां grassroot level पर काम ही नहीं हो रहा बस खेल आ रहा है तो खेल रहा है आ जाओ जी तो यह समझना पड़ेगा कि अगर ऐसी टीम पानी है आपको तो grassroot level पर जाना पड़ेगा, वहां पर काम करना पड़ेगा ओपर वाले chodzi मक्री तरह काथ, यह नहीं रखा हुए पहल्वान मोटा, उसका क्या नाम है यार वो जवाद खान की क्या नाम है फवाद खान उसका उसको भी रखा हुआ है अच्छा वो जो है वो भी मतलब वो उसको किसी ने देख लिए बैट के साथ पीछे खारश कर रहा था उसकी मेम बन गई दुनिया उसको गालिया दे रही है कि यार तु कड़े चकरच मतलब हो लोग पना है क्षाके साम नाम हैं देडियों का लिए कशा को हैंतों इसको अव्या स्वाद्स एंचा फाक करते हैं पास्तान यह दल किता हो नहीं कर liksom कर लेने उसका लिकलिन घाना स्वादर्टयू तोड़ी कर लेते हैं यार मतलब इस इस संथिंग इस रीली इंपोर्टन के हम इन चीजों को समझने की जूरत है कि भाईया पाकिस्तान जो है वह इस तरह नहीं है कि आपने किसी को पकड़ लिया चाहिए तूं के लाए सरी फिर अगली दफ़र तुम खेलो ठीक है इंडिया क जो कि फीन फैमिलियर लिद कृरिकट जो के बात सीधी सी है ठीक है अब आप दिखिएगा इंडिया की जो क्रिकट की है उसकी पैनिट्रेशन होगी वह इंडिया की जो क्रिकट टीम मीडली इस्ट के अंदर मुंब्च सलमान बहुत ज़्यादा पैसा लगा रहे है ठीक है अब कहा जा रहा है कि क्रिकट जो है दुनिया की सेकंड मोस्ट पॉपुलर स्पोर्ट है ठीक है जी लेकिन दुनिया नहीं जानती मेरे हैं फुटबॉल होगी जारी बात है और और यह टूटी का मैच होता भी चार-पांच गेंटे में खतम हो जाता है तो इस गुड ठीक है बीस-बीस ओवर होते हैं बॉलर होते हैं थोड़े से चार-चार ओवर कराते हैं और बात खतम हो जाती है ठीक है जी अब यह चीजें जो है अब वो अमेरिकान को क्रिकट भी सिखाएंगे मैं आपको मज़गी पापता है अब वो सौदीज को भी क्रिकट सिखाएंगे ठीक अब वो सब को बताएंगे कि करिके अब वो उनके पास आ गया ना एक हाथ में वो एक घुरा आ गया और दुनिया को यह पता चल गया मुझे किसी ने बताया वेन आइस स्पोक्ष्ट सॉम्मान इन सौधी अरेबिया कि इंडियान क्रिकर टीम है जो वहां वे स्टेडियम बने वह इंडिया में बैटे हुआ है इतनी बड़ी तदाव में तो पाकस्तान की मदद क्यों लेंगे ठीक है जो इन्वेस्टर होता है न उसको इसकी नज़र अपने रिटर्न ओवर इन्वेस्टमेंट है मैंने जो इन्वेस्टमेंट अगर मैंने सौर पर लगाया है तो मेरा 500-200 कैसे बनना है ऊससे यह गर्ज नहीं है कि हम भी मुसल्मान और तो कठे मेलके ठीक है और तौमने ढुब नहीं डूब रहा है तुमने अपने अप्तु स्यासत कर्दी आगा। Tha तो हमें बwości्मराइं हुख pursue वुराट kole वाला अगर मprem करिक्टर नायए वीडियो जो काशऑ और विछ दुनिया उसको देखे कि अभी यह उसकी मर्जी से रिटायर हुआ मतलब कि it means कि अगर एक शक्स एक इनसान एक प्लेयर ये फैसला करे कि मैंने क्रिकट खेलना है और वो खेले और फिटनेस अपने का ख्यार रखे अगर वो पंद्रह साल भी फिटनेस का ख्यार रखे तो वो इस टीम का इसा रह सकता अगर परफॉर्म करता है और अगर ना कर दो छे म इसके बाब है आई पील का कोई मुकाबला नहीं है सौधियर अरब क्रिकट में इंवेस्ट करने वाले हैं हंड्रेड ऑफ बिलियंस और डॉलर्स इंवेस्ट करेंगा आप दिखेंगा आने वाले टाइम यूएसे में भारत ये खेल रहे हैं कई जगा इंडियंस खेल रहे ह अगले दस से पंदरा साल वेट करिए और आप फिर देखिए कि क्रिकट के दुनिया में भारत कैसे किंग बनेगा मनी किंग और आपने मदद की बात गई है जाहिर सी बात है असी मुसल्मान पर चाइना भी हमारी मदद कर रहे स्क्रिंशोट लगा लेता हूं चाइना भी आ पाकिस्तान से मदद नहीं है जानता है यह पाकिस्तान फिसड़ी है आप समझे रहे कितनी बड़ी बैज़ती है आप लोगों के लिए कि चाइना ने भारत से मदद ली क्रिकेट में जबकि भारत से उसके दुश्मनी और पाकिस्तान तो उसका हमनी वाला कहता है कि हम तो आ यह इतना बड़ा गेम किया है इंडिया ने क्रिकट को लेकर ओलंपिक में क्रिकट आये इतना बड़ा गेम है सर चीमा जी आप देखेंगे इसे हम कितने billion of dollars के कमाई करेंगे कितने billion of dollars के कमाई करेंगे आपको अंदाजा नहीं है पाकिस्तानियों को जब तक ये बात समझ में आएगे जब तक ये business समझ में आएगा तब तक तो हम इसके बाश्या बन चुके होंगे पाकिस्तानियों को बात समझ में ने आती है ने जल्दी क्योंकि हम सोचते हैं 20 साल बाद की बाद वो सोचते हैं 20 मिनिट के बाद वाली बात बिर्यानी कैसे मिल ले ये फर्क है और इंडियन्स इसलिए जीत रहे हैं क्योंकि उनके पास एक ब्लू प्रिंट है जिस ब्लू प्रिंट पर वो काम करते हैं कि हम अगले 5 साल में क्या करेंगे दस साल में क्या करेंगे पंदरह में क्या करेंगे बीस साल में क्या करेंगे वो अभी से प्लैन बनाते हैं उसको एग्सक्यूट करते हैं प्रॉब्लम आती है उसको सॉल्व करते हैं किस स्टेप पर क्या करना है वो काम करते हैं उसके लिए यार तोड मैनत करते हैं, पुन पसीना एक करते हैं, तब जाकर आज हम पहुंसते हैं महाँ पर, अब ये खबर आई है, कि इलेक्ट्रोनिक्स मैनुफैक्ट्रिंग का जो सेक्टर है भारत में, वो हंडेड अफ बिलियन डॉलर्स का होने वाला है, आप अंदाजा लगा रहे ह कि क्यों हुआ है, क्यूंकि इसके लिए पिछले 5-7 साल में हमने काम किया है, स्क्रिंशोट लगा दिया है, देख लीजे, 100 और बिलियन डॉलर्स का मार्केट होने वाला है, इलेक्ट्रोनिक्स मैनुफैक्ट्रिंग में, इंडिया, और ऐसे कितने सारे सेक्टर्स हैं, जिन आपकी कंट्री में न विजन किसी के पास है, और ना कोई प्लान कर सकता है, जो एक बिजनस प्रपोजल प्लान नहीं कर सकते हैं, जो बाबू पाकिस्तान के CS Officers, आपने ही किसी वीडियो में कहा था, क्यों उनको आता ही नहीं है कि वो प्रपोजल कैसे बनाएं, इन्वेस् करना है, तो कैसे ग्रो करोगे आप, यह सबसे बड़ी, इसलिए इंडियन्स हर फील्ड में जीत रहे हैं, क्योंकि वो काम कर रहे हैं, उनके पास विजन है, वो मेहनत कर रहे हैं, वो प्रोसीजर फॉलो कर रहे हैं, इतनी बुद्धी हैं उनके अंदर, असल बात यह, और आप लोग बिर्यानी और निहारी खाकर मस्टांग पसार के सो जाते हैं, यही फर्क है, इसलिए आप happiness इंडेक्स में उपर रहते हैं, हमें भईया हमें happy नहीं रहना, हमें दुखी रहना है, हमें दुखी इसलिए हैं, क्योंकि हमें और ज़ादा अचीव करना है, तो problem है, जब आप मेहनत करते हैं, मैदान में उतरते हैं, तो खुश ही नहीं रहती न? टेंशन में रहते हैं आपके, नहीं ये करना है, वो करना है, ये छूटना चाहिए, बज़ना है. बाकी वैसे एक फिलेट बिर्यानी खाओ, जाके सो जाओ, तो उससे खुश बंदा और क्या हो सकता है, कुछ करना ना धरना, बिर्यानी खाओ, सो उतर रहो, खुका गुड़गुडाते रहो, इसलिए आप हैपिनेस इंडेक्स में उपर हैं, हम नीचे हैं, इसलिए आप आठ कि लेंगे, कमन करके दोस्तों जरूर बताएं, जल्दे मलता हूँ, एक वानाई वीडियो के साथ, नमस्कार, जैंग,